सूरत के सलावतपुरा पूलिस स्थाने में शिकायत दर्ज कराई गई है कि सूरत के सलावतपुरा इलागे में एक कपड़ा व्यापारी ने 42.63 लाक और मुंबई के एक अन्या कपड़ा व्यापारी ने 23.70 लाकी ठगी की है पूलिस ने मामला दर्ज कर लिया है और आरोपी को पकड़ने की कोशिश की जा रही है सूरत के वेसुवी आईपी रोड निवासी कपड़ा व्यापारी आसिश आनन्द कुमार चैन सूरत के सलावतपुरा में एक कपड़ा व्यापारी है और साथ 42.63 लाक रुपे की ठगी में शामिल थे उन्होंने सलावत पुरा थाने में शिकायत दर्ज कराई कि शाम फेश्वन के मालिक दिनेश शेठा लाल पतेर और कपड़ा दलाल ही तेश और पसोनु अगरवाल ने तेरा बारा दोजार इकीस से चौबिस तीन दोजार बाईस तक उनसे 55.4 लाक रुपे का ग्रे कापड़ खरीदा था अलग-अलग विल्प चलाने से जिसमें से 12.45 लाक रुपे का बुपतान कर दिया था चबकी सेश 42.63 लाक रुपे का बुपतान को नहीं कर दोका गड़ी की थी इस पुरे मामले में सलाबत्पुरा पूलिस ने व्यावसाई की शिकायत के आधार पर मामला दैश कर चांश शुरू की है